Class 9th Unit 3 में हमने फर्स्ट सेशन पढ़ लिया था। उसमें हमने पढ़ा था कि आईसीटी क्या होता है, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी होती क्या है और किस तरह से हम उसको अपने वर्क प्लेस पे, अपने घर पे, अपनी डेली एक्टिविटीज़ के लिए, अपनी प्रोफेशनल एक्टिविटीज़ के लिए किस तरह से हम यूज़ करते हैं। ठीक है, आज हमारा सेकंड सेशन है आईसीटी टूल्स के बारे में कि इसमें कौन-कौन से टूल्स आते हैं, जिसमें अभी आपके सेशन में दो टूल्स को बताया गया है। जैसे एक पहला बताया गया है स्मार्टफोन्स के बारे में और दूसरा टैबलेट्स के। ठीक है, तो आईसीटी टूल्स में हमारे स्मार्टफोन्स एंड टैबलेट्स आते हैं और आपको पता है ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो गए हैं आज के हमारे डेली एक्टिविटीज़ के रूटीन वर्क्स को करने के लिए। और हम जिस तरह से कंप्यूटर पे सारा काम कर सकते हैं, मैंने लास्ट सेशन में भी बताया था आपको, जिस तरह से हम सारा काम कंप्यूटर से कर सकते हैं उस तरह से हम मतलब मोस्टली मोस्टली काम जो हम कंप्यूटर से कर सकते हैं मोस्टली हम अपने स्मार्टफोन्स एंड टैबलेट से ईजीली उसको कर सकते हैं। ठीक है, तो स्मार्टफोन्स एंड टैबलेट्स का यूज़ हम कैसे कर सकते हैं, जैसे हम ईमेल्स को सेंड कर सकते हैं, इवन करते हैं, हम मैसेजेस सेंड करते हैं, हम पिक्चर्स को शेयर करते हैं। ठीक है, तो आजकल इन डिवाइसेस के बिना हम अपना काम जो है वो सोच भी नहीं सकते हैं। तो हम अपना दूसरों के साथ अगर हमने किसी भी तरह की शेयरिंग करनी है, कोई इन्फॉर्मेशन शेयर करनी है, पिक्चर्स है, मेल्स है, कोई किसी भी तरह की इन्फॉर्मेशन शेयर करनी है तो हम नहीं कर सकते हैं। ठीक है, कोई इन्फॉर्मेशन भी हमने अगर लेनी है तो हम नहीं ले सकते हैं। तो कोई भी आइडिया, न्यूज़ जो भी पूरे दुनिया में कहीं पर भी हुई है वो हम फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स में हम इंटरनेट से, सोशल साइट से इजीली गेट कर सकते हैं। As long as one person is able to connect to the internet and express their views about a situation or simply about an idea, then the information that individual will want to share will get out into the world. तो हम किसी भी तरह की इंफॉर्मेशन ले भी सकते हैं और शेयर भी कर सकते हैं। तो smartphones are are now being used to stay connected with social media and exchange information. और स्मार्टफोन एक ऐसी डिवाइस है हमारे हाथ में आजकल जिसके थ्रू हम किसी भी सोशल मीडिया के साथ जो है बहुत इजीली कनेक्ट हो सकते हैं और अपनी इंफॉर्मेशन को एक्सचेंज कर सकते हैं। हम किसी भी तरह की इंफॉर्मेशन ले भी सकते हैं और शेयर भी कर सकते हैं। तो अब हम डिटेल में पढ़ेंगे स्मार्टफोन क्या है। आ, देखो इसमें क्या लिखा है कि जो मोबाइल फ़ोन्स होते हैं वो आईसीटी टूल्स होते हैं। जो मोबाइल फ़ोन सिंपल वाले होते हैं ना, वो भी हमारे आईसीटी टूल्स में ही आते हैं, जिसमें हम सिंपली जो है लोगों के साथ बात कर सकते हैं, जैसे एक फ़ोन का इस्तेमाल किया जाता है। बट जो स्मार्टफोन है वो ज़्यादा एडवांस होता है। स्मार्टफोन से अब देखो इसमें लिखा है with a simple mobile phone you can only make phone calls and receive calls, but with a smartphone you can make calls and do things that you normally do using a computer, such as browsing the web, sending emails, making video calls, playing games, listening to music, watching movies and much much more. कि मोबाइल फ़ोन्स का यूज़ करना, सिर्फ कॉल्स को रिसीव करना और फ़ोन करना मतलब किसी से सिर्फ बातचीत, फ़ोन कॉल्स को पिक करना, किसी को फ़ोन करना, सिर्फ उसी तक सीमित था। बट जब से स्मार्टफोन आए हैं तो ज़्यादातर काम जिसे मैंने अभी बताया हम कंप्यूटर्स पे कर सकते हैं, वो सारे काम हम अपने मोबाइल पे, अपने मोबाइल मीन्स अपने स्मार्टफोन पर कर सकते हैं। ठीक है, अब स्मार्टफोन को भी हम मोबाइल ही बोलते हैं क्योंकि हम ये वायरलेस होता है और हम एक प्लेस से दूसरे प्लेस में इसको ईजिली ले जा सकते हैं, इसलिए स्मार्टफोन को भी ये नहीं है कि मोबाइल नहीं बोलते, तो स्मार्टफोन को भी हम मोबाइल बोलते हैं, ऐसा नहीं है। ठीक है, बट स्मार्टफोन उन फ़ोन्स को स्पेशली बोला जाता है जिसमें ये सारे फीचर्स होते हैं, जिसमें इंटरनेट की फैसिलिटी रहती है और इस उस इंटरनेट का यूज़ करके फिर हम मेल सेंड कर सकते हैं, वीडियो कॉल कर सकते हैं, हम गेम्स खेल सकते हैं, हम म्यूज़िक भी इवन डाउनलोड कर सकते हैं और कोई हमारी वीडियो है यूट्यूब पे अपलोड कर सकते हैं, वीडियो हम यूट्यूब पे देख सकते हैं, मूवीज़ देख सकते हैं। तो कई तरह के काम हम इस तरह से इंटरनेट का यूज़ करके उस स्मार्टफोन के थ्रू कर सकते हैं। बट इसको भी हम मोबाइल फ़ोन ही बोलते हैं। ठीक है, क्योंकि इसके लिए हमें कोई टेलीफोन लाइन की ज़रूरत नहीं है, कोई वायर इसमें नहीं है, हम इसको कहीं भी इजीली ले जाते हैं, ले जा सकते हैं, इसलिए इसको स्मार्टफोन को मोबाइल भी बोलते हैं। ओके, और हमारे मोबाइल जो जो स्मार्टफोन्स है उसमें अलग अलग तरह के बेटा ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं। तो अभी आपको कुछ नहीं पता ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में, तो वो जैसे जैसे आएगा आपको डिटेल में बताऊंगी। बट अभी आपने यही देखना है कि जो स्मार्टफोन्स के लिए पॉपुलर ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं वो कौन से होते हैं। Android operating system, Apple iOS and कई मोबाइल्स में हमारे विंडोज़ का ऑपरेटिंग सिस्टम भी होता है। ठीक है, तो कौन कौन से स्मार्टफोन के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम आएंगे, तीन बताने आपने, Android operating system, Apple iOS and Windows mobile. ठीक है, विंडोज़, तो विंडोज़ क्या है, एक ऑपरेटिंग सिस्टम भी है। ओके, नेक्स्ट है हमारा टैबलेट्स। टैबलेट्स क्या होता है, स्मार्टफोन से थोड़ा सा बड़ा होता है और कह लो कि कंप्यूटर से थोड़ा छोटा होता है और स्मार्टफोन से थोड़ा बड़ा होता है। तो जैसे कोई भी हमने एक्टिविटी करनी है, जैसे हमने कोई बुक पढ़नी है, ठीक है, तो लंबे समय के लिए, मतलब जैसे बुक है तो वो काफ़ी बड़ी होती है, तो अगर हमें उस बुक को कंप्लीट करना है, कोई हम नॉवल पढ़ रहे हैं या हम ज़्यादा देर के लिए मोबाइल जो है आ, मतलब हमें काम करना होता है, तो रादर स्मार्टफोन हम लोग टैबलेट का भी यूज़ कर सकते हैं प्रोफेशनली काम करने के लिए। क्यों उसमें इजी क्यों रहता है, क्योंकि एक तो स्क्रीन बड़ी होती है जिसकी वजह से काम हमारा मतलब बड़ी स्क्रीन पर करना इजी हो जाता है। तो हम टैबलेट को एक मिनी कंप्यूटर का नाम भी दे सकते हैं। तो टैबलेट क्या है, मिनी कंप्यूटर है जिसमें input, output and processing functions होते हैं और वो सारे के सारे जैसे कह लो कि एक टच स्क्रीन के रूप में अवेलेबल है। मीन्स हम टच करके कोई भी काम कर सकते हैं, टच करके हम किसी भी ऐप को ओपन कर सकते हैं, ठीक है, और कोई भी काम हम प्रोसेसिंग वाला भी काम हम टच स्क्रीन से कर सकते हैं, जहाँ पर हम बड़ी स्क्रीन देख पाते हैं और अपने सारे फंक्शंस इजीली कर पाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आता है हमारा TV and TV and radio. TV and radio भी हमारा क्या है, आईसीटी टूल्स हैं, क्योंकि और ये जो है वो बहुत लंबे समय से हम यूज़ कर रहे हैं। Radio is use to broadcast audio, audio को ब्रॉडकास्ट करने के लिए रेडियो यूज़ किया जाता है। और ऑडियो विजुअल दोनों तरह की इंफॉर्मेशन को जो सुनाई दे और जो देख सकें, ऑडियो एंड विजुअल इंफॉर्मेशन को शेयर करने के लिए हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं, टीवी का इस्तेमाल कर सकते हैं और वो बहुत सारे लोगों को एक साथ इंफॉर्मेशन दे सकते हैं। तो radio and TV are use for both entertainment as well as to learn new things. आप न्यूज़ वगैरह देखते हैं, नेशनल जियोग्राफी देखते हो, डिस्कवरी चैनल देखते हो, और भी कई तरह के चैनल्स हैं जिससे हमें बहुत ज़्यादा नॉलेज मिलती है। आप लोग और क्या देखते हो टीवी पे, न्यूज़ सुनते हो, किसी अलग अलग तरह के आप लोग जो है वो मूवीज़ वाले आपके पास चैनल्स रहते हैं, आप स्पोर्ट्स के कई तरह से कई तरह के चैनल्स को देखते हो, क्रिकेट कमेंट्री वगैरह सुनते हो, कई तरह की स्पीचेज़ आप उस अलग अलग प्रोग्राम्स में जो आती हैं वो आप सुनते हो, स्टोरी सुनते हो, नए गाने सुनते हो, ठीक है। तो वो टीवी पे भी आप जो है ये सब चीज़ें जो है सुनने का काम करते हैं। जैसे क्रिकेट कमेंट्री हमने देखनी है तो तो हम सिर्फ सुन पाते हैं रेडियो पे, बट अगर हम टीवी का इस्तेमाल करते हैं तो ना ही हम सुन पाते, साथ के साथ हम सुनने के साथ साथ हम उसको क्रिकेट को लाइवली लाइव भी देख सकते हैं, ठीक है, लाइव भी देख सकते हैं ना टीवी पर। हाँ, और अगर पहले से रिकॉर्ड हुआ तो रिकॉर्डेड भी हम ऑफ कोर्स वो देख सकते हैं। तो TV is use for watching movies, news, weather forecast, जैसे हम न्यूज़ में ही देखते हैं, ठीक है, सॉन्ग्स सुनते हैं, देखते हैं वीडियोस के साथ, कार्टून्स भी हम देखते सुनते हैं और एजुकेशनल लेक्चर्स भी हम कई तरह के टीवी पर देखते सुनते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है किस किस तरह की हमारे पास एप्लीकेशंस रहती हैं जिसको कि हम मोबाइल्स में जब हम देखते हैं उन एप्लीकेशंस को, कंप्यूटर में हम एप्लीकेशंस बोल देते हैं, बट मोबाइल्स में हम लोग जनरली उसको क्या बोलते हैं, ऐप्स, है ना, ऐप्स बोलते हैं ना। तो how does a smartphone perform so many functions? It does so with it does so with the help of software applications. तो जितने भी हम काम अपने स्मार्टफोन से हमने बोला हम ये कर सकते हैं वो कर सकते हैं, तो वो इन ऐप्स के बिना पॉसिबल नहीं है। और ये ऐप्स क्या होती हैं, सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस होती हैं जो कि हमारे पर्टिकुलर हार्डवेयर पे रन करती हैं और इन्हीं सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन से हम अलग-अलग तरह के कई तरह के कामों को परफॉर्म कर पाते हैं। बिना किसी ऐप के आप वो काम कर ही नहीं सकते। जैसे अगर आपने सपोज व्हाट्सएप पे अपनी इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करनी है तो व्हाट्सएप जो व्हाट्सएप है वो ऐप आपको डाउनलोड पहले अपनी इंस्टॉल करनी पड़ेगी अपने सिस्टम पे। फेसबुक है, अगर आपने सोशल मीडिया फेसबुक का यूज़ करना है तो पहले आपको फेसबुक जो है इंस्टॉल करनी पड़ेगी प्ले स्टोर पे जा कर के। होता है ऐसा कि नहीं होता? ठीक है, तो इसी तरह से ऐप्स का होना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज़ आप उस पर्टिकुलर एक्टिविटी को जो उस आपने वो आप या पर्टिकुलर फंक्शन को जो आप परफॉर्म करना चाहते हैं नहीं कर पाएंगे, ठीक है।
तो जब हम लोग इन ऐप्स को टच करते हैं तो वो कोई पर्टिकुलर प्रोग्राम या फंक्शन जो भी उस जैसे सपोज़ हमने मूवी देखने के लिए हमने कोई ऐप डाउनलोड कर रखी है, कोई गेम हमने डाउनलोड कर रखी है, ठीक है, तो वो पर्टिकुलरली वो जो उस ऐप का एक आइकन होगा, उस आइकन पे हम लोग जब क्लिक करते हैं तो ही वो फंक्शन परफॉर्म हो पाता है। तो हमने क्या बोला, apps are the software programs. अब प्रोग्राम क्या होता है, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होती है, उसमें वन बाय वन क्या क्या चीज़ें करनी है वो पूरा एक उसमें इंस्ट्रक्शंस की फॉर्म में रिटर्न इंस्ट्रक्शंस उसमें लिखी होती है, जिसके हिसाब से कंप्यूटर इंस्ट्रक्शंस को पढ़ता है और वो कार वो जो जो भी काम पर्टिकुलर होता है वो उसको असाइन किया होता है वो करता है। ठीक है, तो apps are the software programs that perform different functions. अब सॉफ्टवेयर प्रोग्राम को क्या बोला हमने, अ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस और a set of modules that allow for a certain type of computer operation. Some of the apps are already present on the phone or tablet. These are called default apps. जब हम लोग नया फ़ोन भी लेते हैं इवन, तो उसमें कुछ ऐप्स ऑलरेडी पहले से ही इंस्टॉल होके आती हैं, उनको हम डिफ़ॉल्ट ऐप बोलते हैं। Besides there are hundreds of other apps that can be purchased and downloaded और downloaded free of cost from online stores. ठीक है, तो हम और भी कई तरह की ऐप्स को डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर में जा कर के, और तकरीबन ऐप्स हमारी जो है वो अवेलेबल हो जाती है, फ्री ऑफ कॉस्ट भी हो जाती है अगर हम उसको ऑनलाइन स्टोर से परचेज़ करते हैं। तो परचेज़ नहीं करते, मतलब ऑनलाइन स्टोर से जब हम उसको, जैसे हमारे पास नेट है तो प्ले स्टोर से हम उसको easily free of cost install कर सकते हैं। तो there are several stores, online stores including Google Play Store. जैसे मैंने आपको बताया प्ले स्टोर है, होता है हमारे एंड्रॉयड फ़ोन्स में, तो हम उसमें किसी भी ऐप को फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये हमारे एंड्रॉयड फ़ोन्स के लिए है, बट अगर आपके पास एप्पल का फ़ोन है तो एप्पल ऐप स्टोर होता है फॉर एप्पल कंपनी। अगर आपके पास एप्पल का फ़ोन मोबाइल है तो एप्पल ऐप स्टोर नाम से एक ऐप मतलब स्टोर है जहाँ पर कि आप जा कर के अपनी पसंद का ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। एंड्रॉयड अगर आपके पास है तो हमारे पास कौन सा प्ले स्टोर होता है इस चीज़ के लिए, गूगल प्ले स्टोर होता है। ठीक है, तो उस प्ले स्टोर में जाके आप कोई भी एक ऑथेंटिकेट पर्टिकुलर ऐप जो आपको चाहिए वो आप वहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं, राइट। अब कॉमनली फाउंड एप्लीकेशंस देखते हैं। अब ये वाली एप्लीकेशंस है वो सब तकरीबन सबके मोबाइल्स में आपको मिल जाएगी स्मार्टफोन पे देखने के लिए। कौन कौन सी, जैसे सबसे पहले आप देख रहे हो इस तरह का ग्रीन स्क्वायर के अंदर आपका एक फ़ोन का इस तरह से आइकन बना रहता है। तो ये आइकन किसका होता है, फ़ोन ऐप का।
ठीक है, तो this app is use to make calls. अभी बाय डिफ़ॉल्ट हमारे मोबाइल में ऑलरेडी सेट होके आता है। तो ये एक्चुअली वो सारे आइकन्स दिखा रखे हैं जो डिफ़ॉल्ट ऐप के हैं। मतलब जब हम नया मोबाइल भी ख़रीदते हैं तो वो पहले से बाय डिफ़ॉल्ट आपके मोबाइल पे ऑलरेडी इंस्टॉल्ड होके ही आपको देते हैं। ठीक है, तो कौन कौन से फ़ोन, तो आप जब भी नया कोई फ़ोन लाते हैं आप ये इस फ़ोन ऐप को कभी भी डाउनलोड नहीं करते हो, आपको ऑलरेडी वो मिला मिला ही होता है। तो आप जस्ट अपना सिम डालते हो और फ़ोन कॉल करना शुरू कर देते हो। तो this app is use to make calls, it also stores the name and phone numbers of people you know. ठीक है, और इसमें इस ऐप में और क्या क्या होता है, इसमें आपके जितने भी आपने नाम के साथ फ़ोन नंबर सेव किए होते हैं वो सारे इस ऐप में ही आपके स्टोर होते हैं। ठीक है, इंटरनल स्टोरेज में। फिर आता है आपके पास कैलेंडर ऐप। इट ये आपको इस तरह से दिखता है इसका icon. It shows a calendar and you can also enter appointments, reminders etcetera. इस कैलेंडर ऐप को जब आप खोलते हो तो आप किसी का बर्थडे है, किसी का कोई स्पेशल डे आपका अपना है, कोई मीटिंग आपने फिक्स की हुई है या आपने किसी इंटरव्यू के लिए जाना है, तो किसी भी तरह की आप अपने लिए रिमाइंडर सेट कर सकते हो। सपोज़ कल आपने सुबह कहीं जल्दी जाना है या फिर एक हफ़्ते बाद आपको कोई कहीं जाना है तो आपने पहले से रिमाइंडर सेट कर रखा है, या आपको कोई इस तरह से जाना है जो आप भूल ना जाओ, बहुत अर्जेंट है, तो आप अपनी अपॉइंटमेंट्स, अपने रिमाइंडर्स इस कैलेंडर में जा कर के फ़िक्स कर सकते हो। बाकी डेट डूट तो आप कुछ भी देखनी है तो वो आप देख सकते हैं। फिर फ़ोटोज़ का इस तरह से साइन होता है जो आपकी गैलरी को रिप्रेजेंट करता है। वहाँ पर आपके जितनी भी तरह की फ़ोटोज़ होती हैं, वीडियोज़ होते हैं, वो सारे आप अलग-अलग मतलब अलग-अलग एल्बम्स में होती हैं, वो आप देख सकते हो, उसको सॉर्ट भी कर सकते हैं। फिर मैप आता है, गूगल मैप है। ये जो ऐप है हमारे को मदद करती है डायरेक्शंस के लिए। जैसे सपोज़ हम गूगल मैप ऑन कर लें और हम कहीं जा रहे हैं, हमें पर्टिकुलर लोकेशन का नहीं पता कि ये जो एक जगह है वो कहाँ कहाँ से होकर के हमें जाना है, मतलब उसका रास्ता हमें नहीं पता है, तो एक पर्टिकुलर लोकेशन हम डाल सकते हैं अपने गूगल मैप पे और वो हमें रास्ता बताता जाएगा। हमें रास्ते में किसी और से भी पूछने की ज़रूरत नहीं है, गूगल मैप हमें बिल्कुल एग्जैक्टली उस लोकेशन पे ले जाता है। ठीक है, तो हम जीपीएस इसको, इसमें जो ये जो ऐप है वो जीपीएस का यूज़ करती है। GPS means global positioning system. तो ये आपको डेफि इसकी जो फुल फॉर्म है आपको याद होनी चाहिए, ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम। तो ये गूगल मैप हमारा जीपीएस को यूज़ करता है, जीपीआरएस को यूज़ करता है। ये मैप हमें डायरेक्शंस देता है कि हम हमें किस तरह से उस लोकेशन पे पहुंचना है। सपोज़ हम दिल्ली जा रहे हैं, हमें उस पर्टिकुलर, जैसे सपोज़ हमें लाल किला जाना है, हमें नहीं पता है कि उसका रास्ता कहाँ से होगा, तो बजाय लोगों से पूछने के हम अपने स्मार्टफोन पे गूगल मैप को एक्टिव, मतलब गूगल मैप वाली ऐप पे जाएंगे, वहाँ लोकेशन डाल देंगे तो वो आपको खुद ब खुद राइट लेफ़्ट कहाँ जाना है, सीधे हाथ जाना है, कितने मीटर के बाद आपको राइट में मुड़ना है, कितने मीटर के बाद लेफ़्ट में मुड़ना है या स्ट्रेट चलते रहना है, वो पूरी डायरेक्शन आपको बोल करके मैप जो है बताता है।
नेक्स्ट है वेब ब्राउज़र। वेब ब्राउज़र जब आप इस पर क्लिक करते हो तो ही आप इंटरनेट से कोई इंफॉर्मेशन ढूंढ सकते हो, ठीक है, अलग अलग वेबसाइट्स पर जा सकते हो। तो इसलिए वेब ब्राउज़र क्या है, it allows you to open a browser to search and visit different websites, ठीक है। फिर आता है गूगल प्ले स्टोर। ये हमने अभी डिस्कस किया कि गूगल स्टोर वो होता है जहाँ से आप कोई भी ऐप जो है ले सकते हो, चाहे फेसबुक है, व्हाट्सएप है, ठीक है। कुछ आपकी फ्री होती हैं और कुछ आपकी पेड भी होती हैं, जो आपको चाहिए तो आप उसको पे करके भी इंस्टॉल कर सकते हैं अपने सिस्टम पे। इसी तरह से आप कैमरा की ऐप देखते हो, it connects to camera in the phone and takes photos and videos भी ले सकते हो। मेल का आइकन है, an email app to send and receive. इस मेल पे जाकर के हम अपना एक अकाउंट बना सकते हैं, गूगल अकाउंट बना सकते हैं, जिसके थ्रू ही हम सब कुछ चला सकते हैं, चाहे यूट्यूब है, चाहे फेसबुक है, चाहे व्हाट्सएप है। तो किसी भी तरह का जो मेल आईडी है वो हमें यूज़ करता है किसी पर्टिकुलर ऐप को यूज़ करने के लिए। तो मेल अकाउंट होना बहुत बहुत ज़रूरी रहता है स्मार्टफोन में। तो एन ईमेल ऐप, और, और हमें क्या फ़ायदा रहता है इस ऐप से, हम किसी को भी ईमेल सेंड कर सकते हैं, किसी से ईमेल रिसीव कर सकते हैं अपने पर्टिकुलर अकाउंट में। तो हम जीमेल पे भी बना सकते हैं, याहू पे बना सकते हैं, आउटलुक पे। अब मेरा तीनों के तीनों पे जो है वो ईमेल आईडी है। तो हम जब प्रैक्टिकली करेंगे, अपनी लैब में करेंगे, तो मैं आपको बताऊंगी किस तरह से हम इन ईमेल अकाउंट्स को बना सकते हैं और किस कैसे हम फिर अपनी मेल सेंड कर सकते हैं एक दूसरे को, और किस तरह से हमें रिसीव होती हैं मेल्स, ठीक है। तो वो सारा हम डिटेल में पढ़ेंगे। फिर क्लॉक ऐप है, आपको टाइम देखना है, कोई अलार्म सेट करना है आपने, किसी तरह का टाइमर है, जैसे कोई गेम चल रही है तो वन मिनट का आपने टाइमर सेट करना है, तो सब चीज़ें आप क्लॉक में जाके कर सकते हो, ठीक है। फिर सिंपल ये आइकन किसका होता है, मैसेजेस का, जिससे कि आप अपने मैसेज को, जिसको हम एसएमएस भी बोलते हैं, तो एसएमएस मैसेजेस को रिसीव कर सकते हो और सेंड कर सकते हो। फिर नेक्स्ट आपका ये है म्यूज़िक का आइकन है, जिसमें आपको आपने कोई भी किसी भी तरह के सॉन्ग्स म्यूज़िक जो है वो सुनने हैं तो आप म्यूज़िक वाली ऐप में जाते हो, वहाँ पर आप म्यूज़िक में और भी अपने पसंद के गानों को डाउनलोड करवा सकते हो नेट के थ्रू। फिर एप्पल स्टोर है, एप्पल स्टोर जैसे गूगल प्ले स्टोर है वैसे ही आपके पास यहाँ पे हमने पढ़ा था ना गूगल प्ले स्टोर, इसी तरह से यहाँ पे एप्पल स्टोर है। जैसे मैंने बोला था एंड्रॉयड वाले जो फ़ोन्स होते हैं, हमने तीन तरह के ऑपरेटिंग सिस्टम पढ़े थे ना, एंड्रॉयड का पढ़ा है ना, और एक एप्पल का पढ़ा और एक विंडोज़। तो गूगल प्ले स्टोर हमारा एंड्रॉयड फ़ोन्स के लिए और एप्पल स्टोर हमारा किसके लिए है, एप्पल फ़ोन्स के लिए। As Android smartphones have a Google Play Stores, similarly Apple devices have an Apple Store where you can download and use various apps, ठीक है।
उसके बाद है हमारे पास एक डिफ्रेंशिएशन लास्ट में आ रहा है स्मार्टफोन वर्सेस टैबलेट। इन दोनों में क्या डिफरेंस है वो ये है कि सबसे पहले स्मार्टफोन एक फ़ोन की तरह है, बट कुछ एडिशनल फीचर्स होते हैं जैसे कैमरा, सिर्फ कैमरा ही नहीं, मैंने जैसे आपको बताया कि बहुत सारे फीचर्स होते हैं, तो कई सारे ऐसे फीचर्स होते हैं जो कि हम यूज़ कर सकते हैं अपने स्मार्टफोन पे। तो majority of smartphones run on Apple iOS और Google Android, but other use Windows phone और ब्लैकबेरी। एक और पढ़ लिया अब हमने चौथा, ब्लैकबेरी ऑपरेटिंग सिस्टम। तो इन इसमें बता दिए कि कौन कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम वाले स्मार्टफोन्स मार्केट में अवेलेबल हैं। अगर हम बात करते हैं टैबलेट की, तो ये भी एक वायरलेस पोर्टेबल पर्सनल कंप्यूटर है जिसमें हम टच स्क्रीन से ही सारे काम कर सकते हैं, ठीक है। तो टच स्क्रीन जैसे हम स्मार्टफोन पे करते हैं इस पे भी कर सकते हैं, हमें अलग से कीबोर्ड की ज़रूरत नहीं होती है इसमें, जैसे कंप्यूटर में चाहिए होता है। इसमें टच स्क्रीन से ही हम कुछ भी टाइप कर सकते हैं, जैसे कि हम लोग अपने स्मार्टफोन में कोई भी किसी तरह की टाइपिंग करते हैं, जैसे व्हाट्सएप पे करते हो ना आप, तो वैसे ही हम टच स्क्रीन से किसी भी तरह की टाइपिंग कर सकते हैं। किसी भी आइकन पे आ, को टैप करके हम उस आइकन, जो भी आइकन होता है जिस ऐप का होता है, उससे वो फंक्शन, वो काम करवा सकते हैं। तो as a wireless portable personal computer, इसको पर्सनल कंप्यूटर भी बोलते हैं हम, पीसी, ठीक है। तो विद अ टचेबल या with touch screen interface which makes it more useful than a notebook computer. तो नोटबुक कंप्यूटर इससे भी थोड़ा छोटा होता है, तो उसके कंपेयर में ये और भी ज़्यादा यूज़फुल होता है। और इसमें क्या डिफरेंस है, इसमें भी बताया कि एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, कईयों में एप्पल ऑपरेटिंग सिस्टम होता है और कईयों में विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, ठीक है। तो ये डिफरेंस है इन दोनों के बीच में। फिर है हमारा स्क्रीन साइज़ का, तो स्क्रीन साइज़ आपके स्मार्टफोन में छोटा होता है एज़ कंपेयर टू टैबलेट, और इसके पास बिगर स्क्रीन होती है, ठीक है, टैबलेट में। फ़ोटोज़ एंड वीडियोस की बात करें तो हम लोग स्मार्टफोन का यूज़ करते हैं मूवीज़ को देखने के लिए। Making changes to a picture is difficult. अच्छा हाँ, बट मूवीज़ देखते हैं बट वो इतना मज़ा नहीं आता स्मार्टफोन की, क्योंकि स्क्रीन छोटी होती है, इसीलिए हमें वैसा मूवी देखने का मज़ा नहीं आता है अपने मोबाइल पे। तो इसीलिए अगर पिक्चर वगैरह देखनी है या किसी पिक्चर आप एक कोई फ़ोटो ले रहे हो, उसमें कोई चेंज आपने पिक्चर ली, पिक ली, तो आपने उसमें कुछ चेंजेस करने हैं, तो वो भी कई बार स्मार्टफोन में डिफ़िकल्ट हो जाता है अगर आपका स्मार्टफोन छोटी स्क्रीन वाला हो, ठीक है। बट अगर आपके पास टैबलेट है, क्योंकि हम दोनों में डिफरेंस देख रहे हैं, तो टैबलेट का क्या है कि बड़ी स्क्रीन है तो वीडियो देखना, कुछ भी फ़ोटो में चेंजेस करना वो ईजी हो जाता है क्योंकि बड़ा स्क्रीन साइज़ है।
ठीक है। और अगर बैटरी लाइफ की बात करें तो स्मार्टफोन क्योंकि बहुत सारी ऐप्स को यूज़ कर रहा है और इसकी जो बैटरी होती है ना वो ज़्यादातर हमें जल्दी जल्दी चार्ज करनी पड़ती है, बट जो बैटरी बैकअप हमारा टैबलेट का होता है वो लंबा होता है, लॉन्गर बैटरी लाइफ इसकी रहती है। उसके बाद डिफरेंस देखें तो स्टोरेज की बात करें तो स्मार्टफोन जो है अलग अलग स्टोरेज कैपेसिटी का आता है, but phones with high storage are costly. अगर हमें अपने स्मार्टफोन की स्टोरेज बढ़ानी है तो हमें थोड़े ज़्यादा पैसे खर्च करने पड़ते हैं, ठीक है। बट अगर टैबलेट की बात करें तो टैबलेट की ज़्यादा स्टोरेज कैपेसिटी होती है as compare to smartphone and they can store more pics, videos and apps. तो इसकी स्टोरेज कैपेसिटी टैबलेट की ज़्यादा रहती है एज़ कंपेयर टू स्मार्टफोन। तो these are some differences between these two. अब ये हमारा सेशन ख़त्म हो गया है और आप अब बता सकते हो कि ये सिंबल कौन सा है। ये अभी अभी हमने ये सिंबल्स पढ़े हैं तो आप बता सकते हो कि ये फ़ोन का सिंबल है, कैलेंडर का है, म्यूज़िक का, क्लॉक का है, ये एल्बम का है जिसको गैलरी भी बोलते हैं ना, और ये हमारा एसएमएस मैसेजेस का आइकन है, ठीक है। पता चल गया ना। अब आपने क्वेश्चन क्या करने हैं, इन क्वेश्चन ये जो मैंने आपको बताया ना, ये शॉर्ट आंसर क्वेश्चन ए, इस सबको आपने अपनी कॉपी पे कर लेना है। इसके आगे फर्दर ये आइकन किस ऐप का है वो भी आपने लिख देना है। सेकंड क्वेश्चन है write any two differences between a smartphone and a tablet. तो ये जो अभी अभी हमने डिफरेंसेस पढ़े ना स्मार्टफोन एंड टैबलेट के बीच में, तो कोई भी दो नहीं, आप कोई भी तीन या चार, ये सारे ही लिख देना आप, ठीक है। कोई भी चलो तीन डिफरेंसेस आप लिख देना स्मार्टफोन एंड टैबलेट के बीच में कि क्या होते हैं, ओके। तो बाकी ये जो चीज़ें हैं, हाँ, इसके बाद है ये demonstrate the knowledge of uses of ICT tools such as smartphone and tablets. अब आपने इस क्वेश्चन को भी करना है, ये जो तीसरा क्वेश्चन है demonstrate the knowledge of the uses of ICT tools such as smartphone and tablets. तो आपने अभी अभी पढ़ा था ना स्मार्टफोन क्या होता है, टैबलेट क्या होता है, इसके बारे में भी आपने थोड़ा थोड़ा लिख देना है कि आपने स्मार्टफोन क्या होता है और टैबलेट क्या होता है। तो ये यहाँ से आप जो है स्मार्टफोन के बारे में लिख सकते हैं कि आ, इसमें ना आपने पूरा नहीं उतारना है बेटा, इसमें आपने थोड़ा सा लिखना है। जैसे आप लिख सकते हो यहाँ से with smartphone you can make, जिसमें आपको थोड़ा सा बता देती हूँ कहाँ से आपको लिखना है। यहाँ से आपको लिखना है with a smartphone you can make calls and do things that normally you do using a computer such as, Browsing the web, sending emails, making video calls, playing games, listening to music, watching movies and much more. ठीक है, बस आपको इतना सा लिखना है और साथ में फिर ये लिखना है some of the popular operating systems for smartphones are Android operating system, Apple operating system and mobile Windows, Windows mobile और विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम और एक ब्लैकबेरी ऑपरेटिंग सिस्टम, चार लिख देना। ठीक है, फिर आता है आपका, ये हो गया ना स्मार्टफोन, अब आएगा आपका टैबलेट्स। टैबलेट्स में आपने लिखना है, हम्म, tablet is a mini computer with input, output and processing function that all combined into one touch screen where you can do various tasks just by touching its screen. ठीक है, और इसमें क्या लिखना है, यस, इसमें अब आपने और लिखना है कि it is a bigger than a smartphone and you can perform all the functions that one can perform on computer on a और अ स्मार्टफोन। कि एक कंप्यूटर पे जो आप काम कर सकते हो या एक स्मार्टफोन पे काम कर सकते हो, वो सारे फंक्शंस आप टैबलेट पे भी कर सकते हो। ठीक है, तो बस आपने ये इतना सही लिखना है बस। ठीक है, तो आपको तीन क्वेश्चंस बता दिए मैंने, एक आइकन वाला बता दिया, दूसरा differentiation between a smartphone and tablet, और तीसरा demonstrate the knowledge of the uses of ICT tool such as smartphone and tablet. ठीक है, तो this is all about your session 2। Thank you बेटा।